ट्रांस्पोर्ट माफिया पर नकेल कसने के लिए मुख्य मंत्री कैप्टन नम्रंदा सिंग ने एहम फैसला लिया है मुख्य मंत्री ने सकती दिखाते हुए दस दिनों में अवैद बसों को पंचाब की सडकों से हटाने काल्टी में टमतिया है विजिलेंस विभाग को बस ओपरेटर्स की जांच करने के आदेश दिये गए हैं जो कि 10 दन में अपनी रिपोर्ट सौबे की नई ट्रांसपोर्ट पॉलिसी में हो रही देरी और प्रदेश में बेख़ौफ चल रहे ट्रांसपोर्ट माफिया के खिलाफ कैप्टन सरकार अब पूरी तरह से आक्शन के मूड में नज़र आ रही है पुखे मंत्री कैप्टन अमरंदर सिंग ने आ टिये और विजिलेंस को हिदायत जारी करते हुए कहा है कि प्रदेश में बेल अगाम चल रहे ट्रांसपोर्ट माफिया अगले 10 दिनों में बंद किया जाए इसकी रिपोर्ट सरकार को सौपी जाए कैप्टन ने कहा कि जो अधिकारी गैर कानूनी ट्रांसपोर्टरों के खिलाफ कारवाई नहीं करेगा उस पर सरकार कारवाई करेगी सिर्फ इतना ही नहीं कैप्टन अमरंदर सिंग ने कहा कि जल्द ही सरकार नहीं ट्रांसपोर्ट पॉलिसी लाने जा रही है पंजाव इधान सभा चुनावों में ट्रांसपोर्ट माफिया को खत्म करने के लिए कॉंग्रेस की और से वादा किया था लेकिन धाई महीने बीच जाने के बावजूद प्रदेश में बेलगाम चल रहे ट्रांसपोर्ट माफिया को लेकर आ रही रिपोर्टों और ट्रांसपोर्टों के बीच हर रोज हो रहे जगड़ों के बाद कैप्टन सरकार ने सकत रुक अपतियार कर लिया है इस मामने में पंजाब हर्याना हाइटपोर्ट ने सकती की दीज चौथे सुट्रास पोटरों के पर्मिट और लाइसेंस रद कर दिये गए थे चन्डिगर से चक्तार भुलर के साथ निउस्टेस रिपॉर्ट सी मीडिया